Good afternoon students, YouTube channel IndiaOldDays में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में चंदेल शासकों का राजनीतिक इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिए स्टूडेंट्स, चंदेल शासकों की जो जानकारी के स्रोत हैं उनके बारे में हमने पहले पढ़ लिया है, तो पहले वाला वीडियोज आप ध्यान से देखिएगा, आपको एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी वहां मिलेगी। और गुर्जर प्रतिहारों के बारे में भी हमने काफ़ी कुछ पढ़ा है। तो गुर्जर प्रतिहारों के पतन के बाद चंदेल शासकों ने अपना अधिकार जमा लिया था और जो चंदेल शासक हैं उनके, उनका जो राजनीतिक इतिहास है वो कैसा था उसके बारे में हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है, तो चंदेलों को लेखों में, चंदेलों के लेखों में चंद्रात्रेय ऋषि का वंशज कहा गया है। तो चंदेल हैं उनको लेखों में चंद्रात्रेय ऋषि का वंशज कहा गया है, जो अत्रि के पुत्र थे। चंदेल अपना संबंध चंद्रमा से जोड़ते हैं, जो इस बात का सूचक है कि वे चंद्रवंशी क्षत्रिय रहे होंगे। ठीक है, चंदेल वंश की स्थापना 831 ईस्वी के लगभग नन्नुक नामक व्यक्ति ने की थी। तो चंदेल वंश की स्थापना कब और किसने की थी? 831 ईस्वी में और नन्नुक ने की थी। उसकी उपाधि नृप तथा महीपति की थी। इससे पता चलता है कि वह स्वतंत्र शासक न होकर कोई सामंत सरदार रहा होगा। इस समय की सार्वभौम सत्ता प्रतिहारों की थी, अतः नन्नुक ने उन्हीं के अधीन अपना शासन आरंभ किया था। नन्नुक के बाद क्रमशः वाकपति, जयशक्ति, विजय शक्ति तथा राहिल के नाम इतिहास में मिलते हैं। इनमें से प्रत्येक ने एक दूसरे के बाद सामंत रूप में शासन किया था। इसके साथ ही साथ इन सामंतों ने अपनी शक्ति का विस्तार भी किया था। प्रारंभिक चंदेल राजाओं में राहिल नामक शासक कुछ राजा शक्तिशाली था। तो जो राहिल नामक शासक है वह थोड़ा बहुत शक्तिशाली था। खजुराहो के लेख में उसे शक्तिशाली बताया गया है। वह एक शासक होने के साथ साथ एक निर्माता भी था। उसने मंदिर तथा तालाब बनवाए थे। इनमें अजयगढ़ का मंदिर तथा महोबा के पास राहिल सागर तालाब महत्वपूर्ण हैं। चंदेल वंश के प्रमुख शासक। अब जो चंदेल वंश के प्रमुख शासक हुए हैं उनके बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे और इन सभी शासकों के बारे में हम डिटेल से आपको आगे की वीडियोस में भी बताएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले है हर्ष।
900 ईस्वी तक चंदेलों ने प्रतिहारों के अधीनता में शासन किया तथा धीरे धीरे अपनी शक्ति का विस्तार करते रहे। राहिल का पुत्र तथा उत्तराधिकारी हर्ष जो 900 ईस्वी से 925 ईस्वी तक शासक बना रहा, एक शक्तिशाली शासक था, जिसके समय में चंदेलों ने प्रतिहारों की दासता का जुआ फेंक दिया था। खजुराहो लेख में उसे परम भट्टारक कहा गया है, जो उसकी स्वतंत्र स्थिति को द्योतक करता है। नन्योरा पत्र से पता चलता है कि अपने शत्रुओं को पराजित करने के बाद हर्ष ने संपूर्ण पृथ्वी की रक्षा की थी। अगला शासक आता है यशोवर्मन्। चंदेल शासक हर्ष के बाद उसका पुत्र यशोवर्मन् 930 ईस्वी में गद्दी पर बैठा। इसे लक्ष्मण वर्मन भी कहा गया है। वह एक साम्राज्यवादी शासक था। राष्ट्रकूट शासकों के आक्रमण ने प्रतिहार साम्राज्य को जर्जर बना दिया था। गोविंद चतुर्थ के समय में आंतरिक कलह के कारण राष्ट्रकूटों की स्थिति भी खराब हो गई थी तथा वे उत्तर की राजनीति में अच्छी तरह से अपनी भूमिका अदा नहीं कर पा रहे थे। ये सभी परिस्थितियां यशोवर्मन् के लिए लाभकारी सिद्ध हुई तथा वह अपने शक्ति एवं साम्राज्य को बढ़ाने में सफल हुआ। सर्वप्रथम उसने कन्नौज पर आक्रमण कर प्रतिहार साम्राज्य को समाप्त कर दिया था। अगला शासक आता है धंग। चंदेल शासक यशोवर्मन् की मृत्यु के बाद उसका पुत्र धंग, जो 950 से 1102 ईस्वी तक शासक रहा, चंदेल वंश का राजा बना। धंग का जन्म पुष्पा देवी नामक महारानी से हुआ था। चंदेलों की वास्तविक स्वतंत्रता का जन्मदाता धंग ही था। धंग के शासनकाल की घटनाओं के बारे में हमें खजुराहो के लेख से पता चलता है। खजुराहो में स्थित लक्ष्मण नाथ मंदिर से कई लेख प्राप्त हुए हैं जो धंग की उपलब्धियों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। इस लक्ष्मण नाथ मंदिर के लेख से पता चलता है कि धंग ने अपनी शक्ति एवं बाहुबल से खेल खेल में कालंजर तक तथा वहां से गोपगिरी तक का क्षेत्र जीत लिया था। मदन वर्मा। चंदेल शासक पृथ्वीवर्मन का पुत्र मदन वर्मा चंदेल वंश का शक्तिशाली शासक था। कालंजर, अगासी, खजुराहो, अजयगढ़, महोबा, मऊ आदि से उसके पंद्रह लेख तथा कई स्थानों से स्वर्ण एवं रजत सिक्के मिले हैं। लेखों की प्राप्ति स्थानों से पता चलता है कि बुंदेलखंड के चारों प्रमुख स्थान कालिंजर, खजुराहो, अजयगढ़ तथा महोबा में चंदेल सत्ता पुनः स्थापित हो गई थी। परमर्दिदेववर्मन्।
चंदेल लेखों में मदनवर्मा के बाद परमर्दी का नाम मिलता है, उसे तत्पदानुध्यात कहा गया है। इससे पता चलता है कि मदनवर्मा का तात्कालिक उत्तराधिकारी परमर्दी हुआ था, लेकिन परमर्दी के बघेरी प्रस्तर लेख में दोनों के बीच यशोवर्मन् के नाम का उल्लेख मिलता है। यशोवर्मन् का शासनकाल अल्प रहा था, उसके बाद उसका पुत्र परमर्दी गद्दी पर बैठा था। अगला शासक आता है विद्याधर। चंदेल शासक गंड के बाद उसका पुत्र विद्याधर, जो 1019 से एक हजार उनतीस ईस्वी तक शासक रहा, वह चंदेल शासकों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक था। तो विद्याधर नामक जो शासक था वह चंदेल शासकों में सबसे ज्यादा शक्तिशाली शासक था। उसके शासनकाल की घटनाओं का उल्लेख हमें तत्कालीन लेखों तथा मुसलमान लेखों के विवरण से मिलता है। अगला शासक आता है कीर्त्तिवर्मन्। चंदेल शासक देववर्मन के बाद उसका छोटा भाई कीर्त्तिवर्मन् राजा बना। उसके राज्यारोहण के समय चेदी नरेश कर्ण ने देववर्मन को हराकर चंदेल राज्य पर अधिकार कर लिया था। प्रबोध चंद्रोदय में कहा गया है कि चेदी नरेश ने चंद्रवंश को पदच्युत कर दिया। बिल्हण भी लिखता है कि डाहल का राजा कर्ण कालंजर गिरी के स्वामी के लिए काल था, अतः कर्ण को पराजित कर अपने साम्राज्य का उद्धार करना कीर्त्तिवर्मन् की पहली प्राथमिकता थी। उसने चेदी नरेश कर्ण को परास्त कर अपने वंश की स्वतंत्रता को फिर से हासिल किया था। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हमने चंदेल शासकों के बारे में जानकारी प्राप्त की। इसी प्रकार आपको चंदेल वंश के बारे में और भी इंफॉर्मेशन आगे के वीडियोज में हम पढ़ाएंगे, तो बने रहें YouTube channel IndiaOldDays पे।